दोस्तों, आज हम 21वीं सदी के इस मशीनी युग और एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ जी रहे हैं, जहां पर एक और साइंटिस्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हमारे जीवन से जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर कुछ ऐसे रहस्यमयी तथ्य हैं जो इस एडवांस टेक्नोलॉजी और वैज्ञानिक की समझ से परे हैं। इस संसार में बहुत से ऐसे जीव और रहस्यमयी जगह हैं जिनके बारे में साइंटिस्ट, आर्कोलॉजिस्ट इतने सालों की रिसर्च के बाद भी कुछ नहीं जान सके। आज के इस एपिसोड में हम आपसे pyramid ऑफ गीज़ा के रहस्य के बारे में बात करेंगे, जिसका रहस्य आज तक भी किसी के सामने नहीं आया है और शायद इन्हीं रहस्यों के चलते इसे दुनिया के सात अजूबों में शामिल किया गया। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि egypt में आज से लगभग 4000 साल पहले इजिप्टियंस का राज हुआ करता था। यह लोग अपनी कलाकृति में काफ़ी निपुण थे। इन्होंने अपने समय में ऐसी ऐसी रहस्यमयी मॉन्यूमेंट्स और स्ट्रक्चर्स का निर्माण किया जिसका रहस्य आज तक किसी के सामने नहीं आया। यह लोग इन मॉन्यूमेंट्स के साथ साथ कुछ ऐसे रहस्यों को छोड़ गए जिनका साइंटिस्ट के पास कोई जवाब नहीं है, जैसा कि pyramids का आसमान में तारों से अलाइनमेंट और हाई टेम्परेचर के बावजूद भी pyramid के अंदर इतनी ठंडक रहना। ये सभी ऐसे तथ्य हैं जिनके आधार पर egypt के pyramid आज पूरी दुनिया के लिए एक रहस्य बने हुए हैं। इतने बड़े बड़े मॉन्यूमेंट्स, स्ट्रक्चर उस समय के लोगों ने कैसे बनाए होंगे? उस समय के लोगों ने इतने मजदूर, पत्थर आदि को कैसे मेंटेन किया होगा? pyramids पर काफ़ी लंबे समय से स्टडी होती आ रही है, परंतु इसकी Mystery आज भी अनसॉल्व्ड है। आज the great pyramid of Giza को कैलकुलेट किया जाए तो यह लगभग 60 लाख टन का है, जो कि 5.5 एकड़ में फैला हुआ है। मैं आपको बता दूं कि लगभग एक pyramid के अंदर 23 लाख से भी ज़्यादा लाइमस्टोन ब्लॉक का इस्तेमाल किया गया है और इस लाइमस्टोन ब्लॉक के पत्थरों को एक स्ट्रक्चर में अरेंज करना, वो भी बिना किसी मशीनरी के, इम्पॉसिबल है। जबकि तथ्यों के अनुसार इसमें लगे एक लाइमस्टोन ब्लॉक का वजन लगभग 2000 किलो से लेकर 70 किलो तक का है। इन ब्लॉक्स को स्ट्रक्चर में अरेंज करना तो दूर की बात, ट्रांसपोर्ट करना भी मुश्किल है। pyramid से जुड़ी ओरियन कॉरिलेशन थ्योरी के अनुसार जब हम इन pyramids को देखेंगे तो हमें दिखेगा यह pyramids आकाश में ओरियन बेल्ट नक्षत्र के साथ अलाइन करते हुए नजर आते हैं, जिसके तीन तारों के नाम हैं एलनीटक, एलनीलम और मिंटका। यह तीनों तारे pyramid से सिंक होते हैं, मतलब pyramid की पोजीशन और अलाइनमेंट बिल्कुल इन तीन तारों से मिलती है। इन तीन तारों का pyramid से अलाइनमेंट होना आज भी एक Mystery बनी हुई है। कुछ लोग इस Mystery को एलियन से जोड़ते हैं। pyramids इंसानों ने बनाया या aliens ने, इस बात का तो पता नहीं, परंतु बहुत सी थ्योरीज के अनुसार यह माना जाता है कि इन्हें aliens ने बनाया। pyramids के अंदर बहुत सारे टनल्स बने हुए हैं। पहले लोगों का यह मानना था कि यह टनल्स वेंटिलेशन के लिए बने हुए हैं। फिर बाद में जब इन टनल्स के अंदर कैमरे भेजे गए तो देखा गया सभी टनल्स अंदर से एक दरवाजे से बंद हैं। सबसे बड़ा क्वेश्चन लोगों के दिमाग में यह है कि आखिर ये pyramid क्यों बनाए गए, यह किस चीज़ के लिए यूज़फुल रहे होंगे। दोस्तों, seven wonders of the world यानी दुनिया के सात अजूबों में से pyramid ऑफ गीज़ा केवल एकमात्र ऐसा अजूबा बचा हुआ है जिसकी Mystery आज तक अनसॉल्व है। असल में वहाँ की गवर्नमेंट ही नहीं चाहती कि इसका कोई रहस्य लोगों के सामने आए, क्योंकि pyramid ऑफ गीज़ा विश्व की प्रसिद्ध टूरिस्ट जगहों में से एक है। वहाँ के लोगों का यह मानना है कि pyramids को उस समय के राजा रानी के कब्र के पर्पस के लिए बनाया गया था। पर अजीब बात यह है कि आज तक pyramid में एक भी ममी की बॉडीज नहीं मिली। तो इस रिसर्च से यह बात स्पष्ट होती है कि यह किसी और चीज़ के लिए बनाए गए होंगे। क्या आपको पता है कि इस धरती का ज्योग्राफिकल सेंटर कहाँ है? आप यह जानकर हैरान रह जाओगे कि जिस जगह यह pyramids बने हुए हैं, असल में वही जगह इस धरती का मेन ज्योग्राफिकल सेंटर है। कहने को तो यह कोइंसिडेंस यानी एक इत्तेफाक भी हो सकता है, परंतु हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि यह pyramids 4000 साल पहले बनाए गए थे। उस समय यकीनन इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी नहीं रही होगी जिससे धरती के सेंटर का पता लगाया जा सके। pyramids के जो स्टोन हैं, असल में वह खुद अपने आप में एक Mystery हैं। pyramids स्टोन लाइमस्टोन जैसे दिखाई देते हैं, परंतु यह लाइमस्टोन है नहीं, क्योंकि इतने भारी पत्थरों का ट्रांसपोर्ट करना इम्पॉसिबल है। इस बात की रिसर्च आज भी जारी है कि उस समय के ये पत्थर किस मटेरियल से बनाए गए थे। egypt में pyramid का जो एरिया है वह डेजर्टेड एरिया है, जहाँ का तापमान बहुत हाई रहता है और वहाँ बहुत तेज हवाएं भी चलती हैं। परंतु pyramid को एक ऐसे रहस्यमयी तरीके से बनाया गया है, बाहर बेशक कितना भी हाई टेम्परेचर क्यों ना हो, परंतु pyramid के अंदर का टेम्परेचर 20 डिग्री से ज़्यादा नहीं होता। ये सभी फैक्ट्स यानी pyramid के अंदर नेचुरल एयर कंडीशनर का होना, pyramid का तारों के साथ अलाइन करना और pyramids का एग्जैक्ट पृथ्वी के ज्योग्राफिकल सेंटर पर होना, ये सब क्या एक इत्तेफाक है या फिर ये सब ऐसे प्राणियों की ओर इशारा करता है जिनके पास हाई एडवांस टेक्नोलॉजी थी, ऐसी टेक्नोलॉजी और नॉलेज जो शायद आज भी हमारे पास नहीं है। आज भी दुनिया भर में समय-समय पर इंजीनियर्स और वैज्ञानिक pyramid और ममी से जुड़े रहस्यों को सुलझाने में लगे हुए हैं। अगर egypt के लोगों के पास ऐसी गजब तकनीक और इतनी विकसित सभ्यता थी, तो फिर वो सभ्यता आज कहाँ है? उस सभ्यता का दमन कैसे और क्यों हुआ? दोस्तों, ये सब ऐसे सवाल हैं जो आज की 21वीं सदी में बड़े-बड़े इंजीनियर्स और वैज्ञानिकों के लिए चुनौती बने हुए हैं। परंतु वैज्ञानिकों की इतनी मेहनत को देखकर हम यह दावे से कह सकते हैं कि आखिर वह दिन दूर नहीं है जिस दिन हम pyramid के रहस्यों को जान सकेंगे।